Choo choo Charles के जबरदस्त facts and सीक्रेट्स आज की वीडियो में आपको पता लगेंगे। जिनको नहीं पता उन्हें बता दूं कि choo choo charles एक नया हॉरर गेम है जो कि एक सोलो डेवलपर ने बनाया है और जब से ये लॉन्च हुआ है तभी से बहुत ही ज्यादा पॉपुलर हो चुका है। आपने इसके गेम प्ले जरूर देखे होंगे या इसे खेला भी जरूर होगा। तो शुरू करते हैं रबर डक से। मैप के नॉर्दर्न साइड की तरफ अगर जाते रहते हैं तो लैंड खत्म होने के बाद सी की तरफ देखें तो वहाँ एक जाइंट रबर डकी देखने को मिलता है। ये बस शांति से फ्लोट करते रहता है विदाउट एनी एक्शन और मूवमेंट, जिससे ये उतना इमर्सिव तो नहीं है गेम में, बट एक ईस्टर एग एलिमेंट तो जरूर है जिसके बैक स्टोरी जानने में भी काफी मजा आएगा। गेम के आइलैंड में चार्ल्स शायद पहला स्पाइडर मॉन्स्टर नहीं था और ये एक ड्राइंग देखकर पता चलता है जो डैरल नाम के एनपीसी के चेस्ट में रखी हुई मिलती है। ड्राइंग में एक जाइंट स्पाइडर है और उसके आसपास कुछ ह्यूमन लाइक कैरेक्टर्स हथियार लिए दिख रहे हैं जो अपेरेंटली उनसे लड़ रहे हैं। डिस्क्रिप्शन की माने तो एक एंशिएंट ड्राइंग है जो सजेस्ट करता है कि शायद केव पेंटिंग वगैरह की तरह ही ये भी आइलैंड में रह रहे अर्ली ह्यूमंस की तरफ से छोड़ी हुई कोई ड्राइंग है। गेम्स में हैकिंग करना कोई नई बात नहीं है। choo choo charles को भी बहुत प्लेयर्स ने हैक करते हुए खेला है, जिसमें वो किसी भी लॉक्ड बिल्डिंग के अंदर घुस सकते हैं और ऑब्जेक्टिव जल्दी से जल्दी कंप्लीट कर सकते हैं। डेवलपर ये बात जानते थे और उन्होंने एक लॉक्ड घर में नोट छोड़कर रखा है जिसमें हैकर्स कोई चीज ढूंढते ढूंढते पहुंच जाए तो उन्हें मिलेगा you are not suppose to be here. Game developers आए दिन अपने फैंस और प्लेयर्स को thank you कहते रहते हैं, लेकिन choo choo charles के डेवलपर गैविन ने गेम में ही अपने ट्विच चैनल के सब्सक्राइबर्स के लिए डेडिकेटेड रॉक्स खड़े किए हुए हैं। मैप के अक्रॉस ऐसे काफी सारे रॉक्स देखने को मिलेंगे और ये सच में काफी इंप्रेसिव है कि हर रॉक किसी न किसी के नाम पर है। आइलैंड एक्सप्लोर करते हुए हमें काफी सारे नोट्स मिलते रहते हैं जिससे चार्ल्स की बैक स्टोरी का थोड़ा थोड़ा अंदाजा लग जाता है। एक्चुअली स्टोरी ये है कि वॉरेन नाम की एक माइनिंग कंपनी काफी समय से आइलैंड पर काम कर रहे थे और ऐसे ही माइनिंग के वक्त ही केव कोलैप्स होने पर वॉरेन के काफी सारे एम्प्लॉइज की डेथ भी हो गई थी। लेकिन उसी के जरिए वॉरेन को काफी सारे ग्लोइंग एग्स देखने को मिले और उन्होंने बिना पब्लिक को इन्फॉर्म किया एग्स को एक्सप्लॉइट करना शुरू कर दिया। और उसी दौरान अचानक चार्ल्स ने एंट्री कर ली और आइलैंड पर काम कर रहे वॉरेन एम्प्लॉइज और जनरल पॉपुलेशन को मारना शुरू कर दिया। अब ये एग्स चार्ल्स से कैसे जुड़ा है इसका पता तो नहीं चल पाया। गेम के एक मिशन के लिए हम शाशा से मिलते हैं जिसके घर के आसपास हॉन्टेड ड्राइंग लगे रहते हैं और वो हमें टास्क देती है उन ड्राइंग को कलेक्ट करने का। उसी कलेक्शन करते टाइम हमारे पीछे ग्लो करती हुई एक स्पिरिट घूमते रहती है जिससे बचकर हमें काम करना होता है। लेकिन अगर वो स्पिरिट हमारे एकदम क्लोज आने लगती है तो इफेक्ट्स और साउंड्स भी चेंज होने लगते हैं और ये सारे इफेक्ट्स 2012 में आई स्लेंडर the eight pages game में भी देखी गई थी। ये उसी गेम से एसोसिएटेड ईस्टर एग है और यहाँ हमारा कैरेक्टर बेचारा जो पहले चार्ल्स से ही परेशान है उसे स्लेंडर मैन के भी फ्लैशबैक्स आने शुरू हो जाते हैं। गेम में हमें एक पिकल लेडी मिलती है जिसे पिकल्स यानी अचार से इतना प्यार था कि उसने नाम भी पिकल रख लिया था, या फिर शायद उसका नाम ही पिकल था। वेल, खैर ये डायलॉग्स के साथ साथ हम उसके घर में भी एंटर करें तो एक नोट मिलता है जिससे वो पिकल्स के लिए अपने अफेक्शन को वन लाइनर्स में एक्सप्लेन करते रहती है। ये काफी फनी सा मोमेंट है गेम में। वॉरेन चार्ल्स थ्री गेम का वन ऑफ द एंटागनिस्ट है और वेदर ये एक्चुअल लेवल कैरेक्टर है या गुड कैरेक्टर इसका स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर नहीं मिलता क्योंकि अलग अलग कैरेक्टर से उसके बारे में अलग अलग बातें पता चलती हैं। ग्रेग जो एक कॉन्स्पिरेसी थ्योरिस्ट है उसने वॉरेन का एक्यूज किया कि उसने आइलैंड पर मिले मिस्टीरियस एग्स को छुपा कर रखा था ताकि चार्ल्स जैसे और भी मॉन्स्टर्स बना सके। वही दूसरी तरफ गेल जो वॉरेन के लिए काम कर चुका था उसका कहना था कि एग्स को पब्लिक से छुपा कर इसलिए रखा गया ताकि चार्ल्स आम लोगों को निशाना ना बना पाए। इसी वजह से वॉरेन को one of the most mysterious characters माना जाता है गेम में। वैसे आपने choo choo charles खेली है? अगर हाँ तो गेम कैसा लगा ये कमेंट्स में जरूर बताना। और अगर ऐसे ही सिमिलर इंडी गेम्स के बारे में जानना चाहते हैं तो लेफ्ट वीडियो पर क्लिक करें और गॉड ऑफ वॉर जैसी बड़ी गेम के easter eggs के बारे में जानना चाहते हैं तो राइट वीडियो पर क्लिक करें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए keep gaming and keep gossiping.